Hello friends, welcome back to our channel Subscribe4Stocks. आज हम बात करेंगे Hindustan Aeronautics Limited के ऊपर। सो, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी मार्केट एकदम पीक पर चल रहा है और हमें कुछ इस तरह की कंपनीज ढूंढनी पड़ रही हैं जिसमें कि अभी भी वो अपने 52 वीक हाई से काफ़ी दूर हैं या फिर uh, अभी काफ़ी उसमें स्टीम बाकी है। तो उसी के तहत मैं ये कंपनी लेके आया हूँ, Hindustan Aeronautics Limited. इसकी डिटेल्ड एक रिव्यू मैंने बनाया था, I think fifteenth of August को मैंने एक ये कंपनी सजेस्ट की थी and this is a phenomenal company. थोड़ा सा क्विकली ब्राउज थ्रू करते हैं और क्विकली देखते हैं अभी कहाँ पे चीज़ें स्टैंड करती हैं आज की तारीख में। But before we get into the details, I would suggest everyone to to basically support me in terms of uh, my subscriber base, because a lot of people are watching my videos and appreciating it also. I would uh, definitely want to take one or two names because uh, जिन्होंने मेरे को काफ़ी encourage किया है। सो, उसमें से एक uh, बहुत ही अच्छा मेरे को कमेंट किया मिस्टर विजय कुमार चौरसिया ने। He has encouraged me like anything and he has uh, definitely supported my work as well. And uh, thank you so much uh, Vijay ji, and uh, uh, keep supporting me the way you are. इसके अलावा मिस्टर अंचित लालवानी ने भी मेरे लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें लिखी हैं एंड इसके अलावा काफ़ी लोग हैं जो मैंने लास्ट टाइम भी बताया था आप लोगों को। Thank you so much for appreciating my work and keep watching my videos and give me a thumbs up if if in case you like my videos. But before that subscribe my channel. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो definitely go and subscribe my channel, hit the bell icon. Let's quickly start with Hindustan Aeronautics because Hindustan Aeronautics का अगर देखेंगे तो मार्केट कैप उनतीस हज़ार करोड़ के आसपास है। तो एक लार्ज कैप कंपनी बनने के कगार पर है। जैसे कि आपको पता है थर्टी थाउजेंड करोड़ से अबव लार्ज कैप में काउंट होती है, तो वो उस कगार पे ऑलरेडी है। करंट प्राइस आज आठ सौ अस्सी रुपये पे बंद हुआ है। हाई लो अगर देखते हैं तो आज आज की तारीख में भी ये बिल्कुल मीडियन पे खड़ी है ये कंपनी, और इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह की कंपनीज हम सर्च करने की कोशिश कर रहे हैं। प्राइस अर्निंग रेशियो भी देखते हैं तो बारह के आसपास है, जबकि इंडस्ट्री का पीई बीस के आसपास है। बुक वैल्यू के हिसाब से भी काफ़ी अच्छी जगह पे पॉइज्ड है, four one four one eight is the book value, जबकि प्राइस टू बुक वैल्यू देखते हैं तो दो टाइम्स आ रहा है इसमें। डिविडेंड यील्ड बहुत अच्छा है, थ्री पॉइंट एट टू परसेंट। अगर आज आप ख़रीद लेते हैं और ये कंपनी मैं बोलता हूँ बिल्कुल भी नहीं चलती और पाँच परसेंट के हिसाब से भी चलती है तो आपको नाना करते भी नौ दस परसेंट का रिटर्न पूरे साल भर में ईजीली दे देती है, because dividend भी ये अच्छा दे रही है थ्री पॉइंट एट टू परसेंट के हिसाब से। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखेंगे तो बहुत ही बेहतरीन है, twenty three point nine percent. Government company होने के बावजूद ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट काफ़ी एफिशिएंट ऑर्गेनाइजेशन है ये।
रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो 22 परसेंट, वो भी बहुत अच्छी है। अगर प्रमोटर की होल्डिंग देते हैं seventy five point two percent, जो कि अभी कम हुई है थोड़ा सा, but because of regulatory things government ने अपना स्टेक कम किया है इस कंपनी में। वो आगे समझेंगे थोड़ा सा क्विकली। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप देखते हैं चौबीस सौ चौवन करोड़ का इन्होंने प्रॉफिट किया है। प्लेज परसेंटेज कुछ नहीं है। डेट टू इक्विटी बिल्कुल डेट फ्री टाइप कंपनी है। ईपीएस अगर आप देखते हैं तो सेवेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास का ईपीएस आता है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो भी काफ़ी अच्छा है 11.7 एंड रिजर्व्स काफ़ी अच्छे thirteen thousand six fifty two crore के आसपास हैं। ये कंपनी करती क्या है? ये कंपनी जो है मैन्युफैक्चर करती है aircrafts and helicopters and repair maintenance का वर्क भी करती है एयरक्राफ्ट्स एंड हेलीकॉप्टर्स की। अब हम इसका थोड़ा सा देखते हैं कि कंपैरिजन, सो इनको capital goods non electrical equipments के साथ अगर कंपेयर करते हैं तो HAL की पीई आज की तारीख में सबसे सस्ती दिखती है एसजेक हैवी के अलावा। तो SGEC is not that great company, तो मैं उसके साथ कंपैरिजन नहीं करूँगा, बट किसी भी यार्डस्टिक पे देखें तो प्राइस अर्निंग रेशियो के हिसाब से सबसे सस्ती कंपनी मेरे को दिखती है। प्राइस टू बुक वैल्यू भी देखते हैं तो भी 2.08 टाइम्स है, जबकि बाकी सारी कंपनी जितनी भी बेहतरीन कंपनी है बीईएमएल को छोड़कर, B E M L one point five four times मिल रही है, बट इसका प्राइस अर्निंग रेशियो अभी भी 44.6 के आसपास है। तो सभी पैरामीटर पर काफ़ी अच्छे से खड़ी है ये कंपनी। और अगर हम बात करते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स की, सितंबर क्वार्टर में इसने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई है। 4854 करोड़ का इसने सेल्स नंबर दिखाया है, जो कि लास्ट ईयर से भी ऑलमोस्ट आप देखेंगे तो आ, कितना परसेंट सेल्स ग्रोथ दिखाई है इसने, 40 परसेंट के आसपास, 41 परसेंट का रोबस्ट सेल्स ग्रोथ इसने दिखाई है। एक्सपेंसेस बढ़े हैं अड़तीस सौ चौबीस करोड़ के और लास्ट ईयर इस यही एक्सपेंसेस सत्ताईस सौ अड़तालीस करोड़ पे थे, तो ऑलमोस्ट बयालीस परसेंट सेल्स का या चौवालीस परसेंट सेल्स का इन इन्होंने एक्सपेंसेस में किया है पूरा खर्चा, जिसमें से मटेरियल कॉस्ट आती है forty nine point nine five percent and employee cost आती है twenty one point two three percent. तो ये इस तरह से बाइफर्केशन है। ऑपरेशन ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखते हैं, एक हज़ार करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट किया है, तो काफ़ी टाइम बाद इन्होंने इस तरह की परफॉर्मेंस दिखाई है। अगर लास्ट क्वार्टर मार्च 2019 में इन्होंने एक क्वार्टर में 2600 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो 615 करोड़ का नेट प्रॉफिट दिखाया है, जो कि बहुत अच्छा प्रॉफिट इन्होंने शो किया है। प्रॉफिट एंड लॉस की बात भी करते हैं तो ईयर ऑन ईयर जो है आप अगर देखेंगे तो कंसिस्टेंटली ग्रो कर रही है, 16 से लेके और अभी तक इक्कीस हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़ का इन्होंने टोटल सेल्स किया था 2020 में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी कंसिस्टेंट वे में ग्रो कर रहे हैं। Profit before profit after tax मतलब नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो वो भी काफ़ी कंसिस्टेंट वे में ग्रो कर रहे हैं। आज की तारीख में अट्ठाईस सौ तिहत्तर करोड़ किया था और आज अगर ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स की बात करते हैं तो उसमें थोड़ा सा डिप आया है because because of this Covid and all those things as well as you know. Balance sheet की बात करते हैं तो बैलेंस शीट जैसे मैंने बताया कुछ ज़्यादा नहीं है, चार हज़ार तीन सौ बत्तीस करोड़ का ही इस, इनके ऊपर डेट है। कैश फ्लोज़ की बात करते हैं तो दो सौ बावन करोड़ का नेट कैश फ्लो इनके पास आ रहा है। अगर इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं कि प्रमोटर की शेयर होल्डिंग पैटर्न पहले नब्बे परसेंट के आसपास थी, but because the regulatory requirements SEBI को ने ये बड़ा क्लियर है कि within three years of the listing then आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक ही प्रमोटर होल्डिंग अपनी रख सकते हैं। तो अभी वो वो ओ एफ एस के थ्रू इन्होंने अपना पंद्रह परसेंट स्टेक बेचा and that was the overhang and due to which ये शेयर जो आपको फिफ्टी टू वीक हाई आपको दिख रहा है फोर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, ये ओ एफ एस से पहले चला हुआ शेयर है, क्योंकि इसका जब ओ एफ एस आया था तो एक हज़ार के आसपास आया था, उसमें भी रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए नौ सौ पचास पचास रुपये का डिस्काउंट भी था। तो नौ सौ पचास रुपये का ओ एफ एस आने के बाद ये काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से नीचे गिरा एंड I am sure जिन्होंने भी नीचे लिया होगा उन्होंने प्रॉफिट बुक किया एंड uh, अभी फिर से इसने अपवर्ड जर्नी शो की है, uh, कर दी है। तो अगर आप एफ आई एस का देखते हैं तो एफ आई एस भी स्लोली इसमें एंटर कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो जून क्वार्टर में बिल्कुल पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट था, बट अभी सितंबर क्वार्टर में point three five percent F I S इसमें एंटर कर गए हैं। डी आई एस देखेंगे तो डी आई एस आठ साढ़े आठ परसेंट थे, जो कि अब बढ़कर ऑलमोस्ट उन्नीस पॉइंट चार पाँच परसेंट के आसपास का डी आई आई होल्डिंग है। तो आप देख सकते हैं फ्लोटिंग स्टॉक बिल्कुल पाँच परसेंट है, कुछ भी नहीं है फ्लोटिंग स्टॉक इनके पास। और इसी वजह से आप I would say इसको अपने पोर्टफोलियो में रखिए। डिविडेंड पेइंग कंपनी है, ग्रोथ ओरिएंटेड स्टोरी है और आपको पता है डिफेंस में गवर्नमेंट का कितना ज़बरदस्त थ्रस्ट है इस टाइम पर, बिकॉज चाइना एक तरफ से खड़ा है और दूसरी तरफ से आपको पता ही है पाकिस्तान हमेशा कुछ ना कुछ करता रहता है। तो इस टाइम पर बहुत ज़बरदस्त फोकस है गवर्नमेंट का भी ऑन डिफेंस। डिफेंस में काफ़ी अच्छी कंपनी है और अगर आप देखेंगे तो अभी कुछ ही दिन पहले इन्होंने अपना बोर्ड मीटिंग में एक फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड भी घोषित किया है पंद्रह रुपये का। तो आप ये ध्यान रखिएगा, इसका जो रिकॉर्ड डेट है उन्नीस तारीख है, उन्नीस दिसंबर को। अगर किसी के पास है तो उन्नीस तारीख तक ज़रूर बना के रखिए अपने पास, क्योंकि पंद्रह रुपये का आपको इंटरिम डिविडेंड भी मिलेगा इसमें। अगर उन्नीस से पहले भेज देंगे तो डेफिनेटली आपको ये पंद्रह रुपये का डिविडेंड का फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो keep it with you and for a long term basis you can keep it and बेहतरीन कंपनी है। और अगर आप इसका uh, देखते हैं कि आज की तारीख में आठ सौ बयासी रुपये पे बंद हुआ है, बट आप अगर डिलीवरेबल क्वांटिटी देखते हैं तो thirty six point one two percent की डिलीवरी इसमें उठी है। तो तीन लाख छियासी हज़ार शेयर्स इस पर ट्रेड हुए हैं, जबकि एक लाख उनतालीस हज़ार छः सौ शेयर्स इसमें डिलीवरी में चले गए हैं आज। तो I would still say कि अभी इतने ज़्यादा स्टीम के बीच में इतना ज़बरदस्त शेयर मार्केट भाग चुका है, but still I would say this is the best time to buy. अब मैं इसके लेवल्स हम लोग देख लेते हैं चार्ट पर भी कि ये कहाँ पर पॉइज्ड है और अगर हमें लेना है तो किस जगह पे इसको लेने की बहुत बेहतरीन जगह है। तो आप जैसा देख सकते हैं ये चौदह सौ तेईस गया था चौदह अगस्त को। उसके बाद यहाँ पर इसमें आपको काफ़ी बड़ा गैप ये दिख रहा होगा। ये जो गैप है ये गैप आया था because of this O F S, और उसने नीचे यहाँ पर एक हज़ार इकहत्तर पे आया और उसके बाद दो डाउनवर्ड जर्नी शुरू की। और जो टेक्निकल एनालिसिस जानते हैं वो अगर देखेंगे तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा मॉर्निंग स्टार पैटर्न बना चार नवंबर दो हज़ार बीस को, और उसके बाद ये चलना शुरू हुआ और वहाँ से चलते चलते अभी ये पहुँच चुका है आठ सौ अस्सी रुपये पे। इसको लेने की जगह कहाँ है? अगर आज कल खुले तो कल ले लेना चाहिए क्या? नहीं, कल नहीं लेना चाहिए। इसको लेने की सबसे सही जगह है आठ सौ तीस, आठ सौ पैंतीस के आसपास, आठ सौ तीस पैंतीस के आसपास लेना चाहिए इस स्टॉक को, because अभी अगर आप देखेंगे तो इसका आर एस आई भी सेवेंटी वन के आसपास पहुंच चुका है। और अगर आपको इस लेवल में मिलता है आठ सौ तीस के आसपास, आप डेफिनेटली इसको ले सकते हैं। और keep a strict stop loss of seven eighty five, सात सौ पचासी रुपये का स्टॉप लॉस रखिएगा, because इसने अभी ब्रेकआउट दिखाया है कुछ ही दिन पहले। ये इसका ब्रेकआउट का लेवल है जो मैंने आपको ये ग्रीन कलर की लाइन में आपको शो कर रहा हूँ, आठ सौ तीस रुपये के आसपास यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिखाया है। और उसके बाद अब नेक्स्ट पड़ाव इसके लिए क्या है, नेक्स्ट पड़ाव इसके लिए इम्पॉर्टेंट जो दिखता है मेरे को वो दिखता है जो इमीडिएट छोटा सा हर्डल है वो है नौ सौ चालीस रुपये के आसपास, और उसके बाद ये बनता है एक हज़ार पैंसठ रुपये के आसपास, एक हज़ार पैंसठ सत्तर के आसपास। वो भी निकाल देता है तो फिर तो इसकी काफ़ी अच्छी जर्नी आप देखेंगे और I am sure that you will accumulate lot of money as well. तो you can create a wealth for yourself. तो uh, इतना ही आज के लिए। HAL बेहतरीन कंपनी और बेहतरीन प्राइस पे आपको मिल रहा है, तो obviously you should accumulate this stock and keep it for longer period of time. अगर आपने अभी तक अपना Demat Account नहीं खुलवाया है तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हैं, Angel Broking में जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट अपना Demat Account खुलवा सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, it is all online process. And इसके अलावा आप इसके थ्रू अगर खुलवाते हैं तो you can reach out to me for any of your queries and you can I can I will support you for all those queries as well as far as stock market is concerned. इसके अलावा आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं मेरे Twitter हैंडल पर और इस और telegram channel पर भी, जहां पर मैं स्विंग ट्रेडिंग के आइडियाज़ देता हूं। जैसे कि आपको मैंने काफ़ी बार बोला कि भारती एयरटेल ले सकते हैं पाँच सौ रुपये के आसपास, एंड अभी आज आपने देखा होगा पाँच सौ सोलह रुपये बंद हुआ है। लॉरस लैब्स मैंने बहुत अच्छे रेट से बताया था, सन फार्मा मैंने काफ़ी अच्छे रेट से बताया था, आपको रिसेंटली मैंने चंबल फर्टिलाइज़र बताया हुआ है, वो अभी नहीं चला है बट वो चलने को चलेगा डेफिनेटली because उसमें बहुत अच्छे पैटर्न्स हैं। इसी तरह से अगर आपको भी स्विंग ट्रेडिंग के आइडिया चाहिए, you can go and have a look at my Twitter handle as well, जहाँ पे कि आप प्रीवियस कॉल्स भी देख सकते हैं एंड you will realise that बहुत कम मेरी कॉल्स ऐसी गई हैं जो कि uh, uh, सही नहीं पड़ी हैं। I think almost 80% के आसपास की एक्यूरेसी मेरी रही है एंड I am sure जो मेरे को फॉलो कर रहे होंगे उन्होंने अच्छा पैसा भी बनाया होगा। So this is it. Uh, in case you uh, haven't subscribed my channel as I requested, you please subscribe my channel as well and hit the bell icon. Thank you so much for watching this video.